तो फिर हमारे पास में है भैया redmi note 13 pro और ये वाला डिवाइस के अंदर आपको मैंने स्पेसिफिकेशन तो अपने शॉर्ट में बताई थी। भाई इसके अंदर आपको मिलता है स्नैपड्रैगन 7s Gen 2 वाला प्रोसेसर जो कि पोको F5 का छोटा भाई है और यहाँ पे भी 4 नैनोमीटर के आर्किटेक्चर पे तो आता है, लेकिन गाइस मैं बताऊं यहाँ पे इसकी परफॉर्मेंस के मामले में ये BGMI में HDR में भी एक्सट्रीम में ये ना परफॉर्मेंस दे सकता है और ना ही सिर्फ ये 200 मेगापिक्सल के सेंसर के साथ में आता है। तो आखिरकार में ये फोन की प्राइसिंग क्या होगी? एक्चुअल में जो भाई यहाँ पे कयास लगाए जा रहे हैं उसके हिसाब से यहाँ पे इसकी ना प्राइसिंग एक्चुअल में होनी चाहिए ट्वेंटी थाउजेंड के आसपास में, और ट्वेंटी थाउजेंड के प्राइस में ही हमारा moto edge 40 neo भी है। और ये ब्लैक वाला फोन जो है ना भाई मुझे काफी ज्यादा क्लासी भी लगता है। हालांकि हमारे पास इससे पहले जो ब्लू वाला वेरिएंट था वो भी था, लेकिन मुझे ये वाला भी काफी ज्यादा क्लासी लग रहा है। और अगर इन दोनों की कंपेरिजन की बात कर लूं इनिशियली तो आपको भाई देखने को ना मिलेगा कि बैक से दोनों में ही यहाँ पे ग्लास बॉडी देखने को ना मिलती है। हालांकि इसका एक जो लेदर वाला बैक है वो मुझे ज्यादा यहाँ पे पसंद आता है, लेकिन गाइस साथ ही साथ में आपको इसके अंदर फिफ्टी मेगापिक्सल का सेंसर देखने को ना मिलता है with thirteen megapixel ultra wide sensor, और इसमें केवल आठ मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड सेंसर देखने को ना मिलता है। यहाँ पे जो फ्रेम जो दिया हुआ है दोनों में ही भाई प्लास्टिक का है। इसके अंदर थ्री पॉइंट फाइव एम का जैक भी है और साथ ही साथ में इसके अंदर I R blaster भी है। दोनों में ही हालांकि डॉल्बी एटमॉस का सपोर्ट तो देखने को ना मिलता है, साथ ही में डॉल्बी विजन का भी सपोर्ट आपको देखने को ना मिलेगा। हालांकि इसके अंदर भाई प्रीमियम लुकिंग के साथ में आती है एक कर्व Display, लेकिन ये फुल एचडी वाली Display है। इसके अंदर आपको एक फ्लैट वाला पैनल तो देखने को ना मिलता है, लेकिन इसके अंदर 1.5K की ना रिजोल्यूशन है और कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास विक्टस का सपोर्ट है, और इसके अंदर एनईजी ग्लास का ना प्रोटेक्शन है जो कि उतना ज्यादा अच्छा नहीं है जितना कि कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास विक्टस का है। साथ ही साथ में गाइस क्योंकि यहाँ पे कर्व्ड वाला Display है तो मैंने एक वीडियो भी बनाई थी कि भाई कौन सा टेम्पर्ड आपको इसके ऊपर लगाना चाहिए, तो भाई उसके अंदर बड़ी ना प्रॉब्लम है चूज भाई करने में कि कौन सा हम लोग यहाँ पे लगाएं। लेकिन इसमें फ्लैट बाई Display है, कोई सा भी आप इसके अंदर ना लगा लो, बहुत ही ईजिली अवेलेबल भी है और इसकी कॉस्ट भी काफ़ी ज़्यादा कम आती है भाई टेम्पर्ड की as compare to the Moto. साथ ही साथ में गाइस क्योंकि ये यहाँ पे 144 हर्ट्ज का आता है और साथ ही में ये 6 नैनोमीटर के आर्किटेक्चर पे बेस्ड प्रोसेसर है, तो बैटरी कंजम्पशन थोड़ा सा ज़्यादा है और इसके अंदर थोड़ा सा हीटिंग का भी इश्यूज लोगों को शुरुआत में आया था। मैंने आपको अपनी प्रीवियस वाली वीडियोज में भी ये चीज़ मैंने आपको बताई थी। खैर इसके अंदर भाई यहाँ पे फोर नैनोमीटर के आर्किटेक्चर पे बेस्ड है, बैटरी भी ना बड़ी है, five thousand one hundred M H की बैटरी है शगुन की। साथ ही साथ में भाई बैटरी का बैकअप भी ऑब्वियसली बात है ज्यादा ही आपको इसके अंदर देखने को ना मिलेगा। इसके अंदर अभी तक तो जो मैंने यूज किया है इसके अंदर मुझे कोई भी हीटिंग के इश्यूज यहाँ पे देखने को बिल्कुल भी मिले नहीं है। साथ ही में गाइस यहाँ पे अगर मैं स्पीकर की बात मैं ना कर लूँ तो भाई स्पीकर इसका भाई जनरली लोगों को यहाँ पे लाउडर लगेगा, लेकिन गाइस अगर सॉफ्टनेस की बात करेंगे, क्वालिटी की बात करेंगे, ये redmi का स्पीकर है, कानों को थोड़ा सा ज्यादा बेहतर यहाँ पे सुनाई पड़ता है। साथ ही में गाइस redmi के अंदर आपको इन Display फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिलता है जो कि मोटो में भी देखने को ना मिलता है। लेकिन गाइस अगर मैं बात कर लेता हूँ यहाँ पे परफॉर्मेंस की, तो जैसे मैंने आपको बताया कि मोटो में आपको देखने को मिलता है स्नैपड्रैगन नहीं डायमेंसिटी 7030 वाला प्रोसेसर, और इसमें आपको मिलता है स्नैपड्रैगन 7s Gen 2 वाला प्रोसेसर। दोनों में ही भाई परफॉर्मेंस में डिफरेंस आपको देखने को मिलेगा। पहले तो मैं एन टू बेंचमार्क की बात अगर मैं कर लूं तो भाई यहाँ पे दोनों में ही सिमिलर टाइप की एन टू बेंचमार्क आती है, लेकिन ना ज्यादातर मैंने यहाँ पे देखा है सीपीयू और जीपीयू दोनों ही ज़्यादा बेटर यहाँ पे redmi का ही फ़ोन यहाँ पे परफॉर्मेंस देगा। और इसी के साथ में भाई मैंने यहाँ पे स्पीड टेस्ट भी किया था, तो स्पीड टेस्ट में भाई जनरली इससे पहले मोटो ने बड़े बड़े फ़ोनों को भाई हराया हुआ है, जिन्होंने जिसके अंदर डायमेंसिटी 7200 था उसको भी भाई यहाँ पे मोटो ने अच्छी टक्कर दिया था। लेकिन यहाँ पे ये redmi का स्नैपड्रैगन वाला प्रोसेसर के साथ में आने वाला फ़ोन ना इस बार मोटो को हराने में कामयाब रहा है। और भाई सारे ही एप्लीकेशन में मोस्टली मैंने देखा है कि redmi का ही फ़ोन ज़्यादा फास्टर यहाँ पे ओपन करता है। और ना ही सिर्फ ये, बल्कि हमने BGMI में भी देखा है। यहाँ पे BGMI की पहली बात तो डिफॉल्ट ग्राफिक्स ही आप देखिए, यहाँ पे redmi के फ़ोन के अंदर आपको HDR में एक्सट्रीम का सपोर्ट आपको देखने को ना मिलेगा। मोटो केवल HDR में अल्ट्रा का सपोर्ट ही देता है। और ना ही सिर्फ ये भाई ग्राफिक की बात नहीं है भाई, जो आपका गेम प्ले है उसमें भी अगर आप देखेंगे तो आपको redmi ही ज़्यादा बेटर यहाँ पे परफॉर्म करता हुआ नजर आएगा। मैंने जो गेम प्ले वगैरह खेला है उसमें क्लियर है। और भाई मैंने यहाँ FPS मीटर भी किया है, अगर आप लोग भाई बोलेंगे तो मैं गेमिंग वाला रिव्यू भी इसका लेकर के आ जाऊंगा। हालांकि इसका तो मैंने काफ़ी सारी वीडियोस ऑलरेडी बनाई हैं, तो आपको पता ही है कि इसकी परफॉर्मेंस कैसी है गेमिंग के ना मामले में। लेकिन गाइज यहाँ पे भाई डे टू डे लाइफ में आपको कोई भी एज सच प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगी दोनों ही फोनों में, तो ये चीज़ तो है ही है। साथ ही साथ में गाइज अगर मैं कैमरे की बात कर लूँ तो भाई तो फिर इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप लोग से रिक्वेस्ट है कि अगर भाई चैनल पे नए हैं ना तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट करिएगा जरूर, इससे भाई मुझे मोटिवेशन मिलता है और आपको भी मिलेगा। सब्सक्राइब तो करिए, पता चलेगा कैसे अच्छी अच्छी वीडियोस आएंगी तो फ़ोन खरीदने का मोटिवेशन मिलता है, ठीक है। तो डेफिनेटली सब्सक्राइब करिएगा, ठीक। देखो कैमरा है भाई, इसमें 200 मेगापिक्सल का सेंसर तो मिलता है और इसके अंदर मिलता है 50 मेगापिक्सल का सेंसर। पहली बात तो मैंने यहाँ पे दोनों की ही एक 200 एमपी की फोटो और यहाँ पे 50 एमपी की फोटो का डिफरेंस आप देखिए, यहाँ पे क्लियर है, विजिबल। लेकिन अगर नॉर्मल फोटोज की बात करेंगे, redmi एकदम नेचुरल फोटोज को लगता है, एंड इवन जो जहाँ पे ना लो लाइट होती है वहाँ पर भी redmi ज़्यादा बेटर यहाँ पे ना परफॉर्म करता है। बस भाई redmi में एक ही चीज़ की दिक्कत मेरे को नया लगी है कि भाई डायनामिक रेंज, जी हाँ, HDR की जो फोटोज़ वगैरह होती है ना वो भाई ज़्यादा बेटर यहाँ पे मोटोज़ की मोटो की आती है कंपैरेटिवली। और ये एक बार नहीं, ये मैंने हर एक शॉट में देखा है, इवन अगर आप पोर्ट्रेट भी देखेंगे तो उसमें भी। और हाँ भाई redmi को थोड़ा सा नहीं सिर्फ HDR बल्कि पोर्ट्रेट शॉट में जो एच का ना डिटेक्शन है उसमें भी थोड़ा बहुत इंप्रूवमेंट की जरूरत है, वरना तो अगर देखा जाए तो redmi भी काफ़ी अच्छी फोटोज़ को खींचता है। और अगर आप मेरे से बात करेंगे कि भाई चूज़ करो भाई किसकी फोटो ज़्यादा अच्छी आती है, कलर वगैरह के मामले में चेहरे की ब्राइटनेस ब्राइटनेस को कंट्रोल करने में redmi ही जीतता है बस। लेकिन वो जो HDR की मैंने बात बताई और जो मैंने पोर्ट्रेट की बात बताई, बस यही चीज़ है जिसके अंदर मोटो बहुत बुरी तरीके से इसको मात देता है। खैर इसी के साथ में अगर फ्रंट सेल्फी कैमरा की बात कर लो तो फ्रंट में भाई आ, इसके अंदर आपको मिलता है 16 मेगापिक्सल का सेंसर, इसमें 32 मेगापिक्सल का सेंसर। लेकिन गाइस यहाँ पे अगर फोटोज वगैरह देखेंगे तो नॉर्मली आपको यहाँ पे इसकी फोटो ज़्यादा अच्छी मालूम देगी। लेकिन अगर डिटेलिंग की बात करेंगे ना तो भाई मुझे ऐसा लगता है, मेरा पर्सनल ऐसा मानना है कि मोटो में थोड़ा सा यहाँ पे डिटेलिंग आपको ज़्यादा देखने को मिलती है 32 मेगापिक्सल की वजह से। एंड इवन अगर वीडियोस की मैं बात कर लूँ तो वीडियोस में भाई यहाँ पे बैक में 4K 30 FPS दोनों में ही आपको देखने को ना मिलेगा।
तो फिर गाइस यहाँ पे आप देख सकते हैं ये दोनों ही स्मार्टफोन भाई बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन है। फोर के थर्टी एफ में ये दोनों ही स्मार्टफोन यहाँ पे रिकॉर्ड कर सकते हैं। और अभी हम थोड़ा सा आपको चल के दौड़ करके सब करके दिखाएंगे। आप हमको बताइएगा कि यहाँ पे वीडियो कैसे यहाँ पे चल रही है। आ जाओ।
तो आपने कहीं देखा यहाँ पे थोड़ा बहुत स्टेबलाइजेशन है और भाई दोनों में ही ओ I S यहाँ पे देखने को ना मिलता है, तो इस वजह से आप समझ सकते हैं कि वीडियो की क्वालिटी ठीक ठाक आती है। और आप लोग मुझे कमेंट करके भी बता सकते हैं कि आप बताइए कि आपके हिसाब से किसकी वीडियो की क्वालिटी ज़्यादा बेटर निकल के आई है।
लेकिन यहाँ पे फ्रंट में भाई मोटो यहाँ पे 4K दे, भाई देता है, लेकिन redmi यहाँ पे 1080p 60 FPS देता है।
तो फिर यहाँ पे आप देख सकते हैं ये दोनों ही स्मार्टफोन से हम लोग ने ली है फ्रंट सेल्फी की वीडियो। यहाँ पे मोटो वाला फ़ोन है 4K में रिकॉर्ड कर सकता है, लेकिन यहाँ पे जो redmi वाला फ़ोन है वो यहाँ पे 1080p के ना रिजोल्यूशन में तो रिकॉर्ड करता है, पर वो 60 FPS पे करता है, पर मोटो केवल 30 FPS पे ही करता है। हालांकि वो 1080p के पे वो भी वहाँ पे 60 FPS पे कर सकता है। पर अभी आप देख सकते हैं कि क्वालिटी क्या है, डिटेलिंग किसकी ज़्यादा बेटर है, आप मुझे बताएं। ऑब्वियसली बात है 4K में थोड़ा सा मोटो ज़्यादा बेटर आपको डिटेल प्रोवाइड करेगा, लेकिन आप बैलेंसिंग बताइए यहाँ पे बैकग्राउंड वगैरह की और जो बैक जो बैक में एक्सपोजर लेवल है उसको कौन सा फ़ोन यहाँ पे ज़्यादा बेटर तरीके से मेंटेन कर पा रहा है, बताइए बताइए।
लेकिन अगर लो लाइट की बात अगर आप करेंगे तो अगेन गाइज वहाँ पे redmi ही बाजी मारता हुआ नजर आएगा। और अगर ओवरऑल मैं बात कर लूँ कि आखिरकार दोनों में से कौन सा फ़ोन आपको लेना चाहिए, तो डेफिनेटली भाई यहाँ पे आप वेट करेंगे redmi का तो ज़्यादा बेटर होगा। अगर आपको फ्लैट Display नहीं चाहिए तब तो आप भाई मोटो के साथ में जा सकते हैं। लेकिन एक चीज़ मैंने आपको बताया नहीं कि मोटो के अंदर I P sixty eight की रेटिंग भी है, इसके अंदर कोई भी I P sixty eight वगैरह की टाइप की रेटिंग इसमें दिया नहीं है, बताया भी नहीं है। तो बस एक वही एक पंगा है, वरना तो बाकी डिसीजन मैं आपके ऊपर छोड़ता हूं कि आपको पानी में घुस के वीडियोस या फोटोज़ लेनी है या फिर ऊपर से ही अगर आप लेते हैं तो आपका काम चल जाएगा। <laughs> तो डिसीजन लेना है आपको। तो this was all, I hope you like this particular video, thank you.